Hello friends, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel super study tricks में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं allahabad high court group C group D vacancy के लिए gyanmudra publication का practice set नंबर एक, जिसमें हमने शामिल किए हैं हिंदी, इंग्लिश, मैथ्स और जीएस के क्वेश्चंस। और इस practice set में हम टोटल हंड्रेड क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। जैसा कि आपके एग्जाम में टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस आएंगे। तो आइए शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें। आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर एक, आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया गया। इसमें चलाए गए I W D दो हज़ार बाईस अभियान का विषय क्या है? तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, break the voice. तो आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया गया और इसमें कौन सा अभियान चलाया गया? ब्रेक द वॉइस अभियान। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का एक छोटा सा शहर कौन सा है जो अपनी लाल मिट्टी के सजावटी बर्तनों के लिए जाना जाता है? तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सजावटी बर्तनों के लिए कौन जाना जाता है? चुनार। क्वेश्चन नंबर तीन, एशिया का सबसे बड़ा मसाला बाजार निम्नलिखित में से किसे माना जाता है? तो एशिया का सबसे बड़ा मसाला बाजार हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, खारी बावली, नई दिल्ली। क्वेश्चन नंबर चार, केंद्र सरकार के विभिन्न मंत्रालयों विभागों के काम की जांच करने के लिए विभाग से संबंधित स्थायी समितियों की स्थापना कब की गई थी ताकि संसद के प्रति सरकार की जवाबदेही को और अधिक मजबूत किया जा सके? तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ तिरानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पाँच, परमहंस श्री श्री योगानंद गिरी जिन्होंने परिश्रम को योग के ज्ञान से परिचित किया, इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था गोरखपुर में। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छः, भारतीय संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद मानव के क्रय विक्रय तथा जबरदस्ती मजदूरी कराने पर प्रतिबंध लगाता है? तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तेईसवां आर्टिकल। अनुच्छेद नंबर तेईस क्या बताता है? मानव के क्रय विक्रय से संबंधित हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात, अपतानी जनजाति निम्न में से किस राज्य के मूल निवासी हैं? तो अपतानी जनजाति का संबंध किससे हो जाएगा? अरुणाचल प्रदेश से। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीस मार्च से तीन अप्रैल दो हज़ार बाईस तक भारत और किस देश के बीच द्विपक्षीय नौसेना अभ्यास वरुण दो हज़ार बाईस आयोजित किया गया? तो वरुण किस किस के बीच होता है? भारत और फ्रांस के बीच। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. Question number नौ, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जीएसआई ने भारतीय हिमालयी क्षेत्र में दो नए भूवैज्ञानिक विरासत स्थलों की पहचान की है। अब भारत में कितने भूवैज्ञानिक विरासत स्थल हो गए हैं? तो भारत में कुल भूवैज्ञानिक विरासत स्थल की संख्या की बात करें तो कितनी हो गई है? चौंतीस। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question, क्वेश्चन नंबर दस, चार अप्रैल 2022 को चौंसठवें ग्रैमी अवार्ड्स 2022 में किसे एल्बम ऑफ द ईयर का अवार्ड प्रदान किया गया? तो एल्बम ऑफ द ईयर का अवार्ड किसे दिया गया है? वी आर को। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस संविधान संशोधन के तहत जीएसटी बिल पारित हुआ था? तो जीएसटी बिल किस संविधान संशोधन के तहत पारित हुआ था? एक सौ बाईसवें संविधान संशोधन के तहत। और यह अंततः कौन सा संविधान संशोधन हुआ? एक सौ एक बार संविधान संशोधन, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर बारह, संयुक्त राज्य अमेरिका ने किस वर्ष दूसरे विश्व युद्ध में प्रवेश किया था? तो इसने प्रवेश किया था संयुक्त राज्य अमेरिका ने 1941 में। पहला कठपुतली मुगल सम्राट कौन था? तो पहला कठपुतली मुगल सम्राट कौन था? Jahadar Shah. Option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह, गुजरात में पुनर्निर्मित श्री कालका माता मंदिर का उद्घाटन 21 जून 2022 को किसने किया था? तो कालका माता मंदिर का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, टी ट्वेंटी विश्व कप 2022 में मैन ऑफ द टूर्नामेंट का खिताब किसे मिला? तो मैन ऑफ द टूर्नामेंट का खिताब किसे मिला है? सैम करन को। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह, मालाबार एक्सरसाइज 2022 किस देश के साथ शुरू की गई है? तो मालाबार एक्सरसाइज किन देशों के बीच होती है? चार देशों के बीच, भारत, जापान, अमेरिका और नंबर चार हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D Japan. Next question, Uttar Pradesh के निम्नलिखित में से किस शहर में राजकीय कला एवं शिल्प महाविद्यालय government college of arts and craft स्थित है? तो यह कहाँ पर स्थित है आर्ट्स एंड क्राफ्ट, ये आपको बताना है। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए लखनऊ में। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, भूटिया जनजाति जो अपनी पारंपरिक भव्यता, कला और पाक शैली के लिए व्यापक रूप से जानी जाती है, किस राज्य में पाई जाती है? तो भूटिया जनजाति का संबंध किससे हो जाएगा? सिक्किम राज्य से। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, निम्नलिखित में से कौन सी नदी खंबात की खाड़ी में नहीं मिलती है? तो खंबात की खाड़ी में साबरमती गिरती है, माही मिलती है, ताप्ती मिलती है। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D Koyna. Next question, 1927 में महाराष्ट्र में महाड़ सत्याग्रह किसके द्वारा चलाया गया था? तो महाड़ सत्याग्रह किसके द्वारा चलाया गया था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा। Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, भारत का अक्षांशीय विस्तार उत्तर से उत्तर तक है, तो कितनी डिग्री से? तो भारत का अक्षांशीय विस्तार हो जाएगा आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
क्वेश्चन नंबर 22, विदेश मंत्रालय द्वारा आयोजित सांस्कृतिक संध्या कार्यक्रम में उत्तर प्रदेश से कौन से नृत्यों की प्रस्तुति दी गई है? तो कौन कौन से नृत्यों की प्रस्तुति दी गई है? कथक की और चरकुला की। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D. Question number 23, हाल ही में बैंक ऑफ महाराष्ट्र द्वारा किस राज्य में प्रोजेक्ट बैंक सखी लॉन्च किया गया है? तो प्रोजेक्ट बैंक सखी किस बैंक में लॉन्च किया गया है? ओडिशा के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन, किश्तवाड़ राष्ट्रीय उद्यान भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो इस क्वेश्चन को आप इंपॉर्टेंट मार्क कीजिएगा। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Jammu Kashmir में। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रोटीन्स छोटे बिल्डिंग ब्लॉक से बने होते हैं जिन्हें किस नाम से जाना जाता है? तो प्रोटीन्स जो छोटे छोटे बिल्डिंग ब्लॉक से बने होते हैं इसे किस नाम से जाना जाता है? एमिनो एसिड के नाम से। Option number C right answer हो जाएगा। आइए अब हम हिंदी का पार्ट डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर 26, श्रृंगार रस का स्थायी भाव है। तो श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी रति। बात करें हास्य की तो यह हो जाएगा हास्य रस का, उत्साह हो जाएगा वीर रस का, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 27, दोहा किस प्रकार का छंद है? तो दोहा किस प्रकार का छंद हो जाएगा? अर्ध सममात्रिक छंद। बात करें दोहे की तो दोहे में कितने चरण होते हैं? चार चरण। पहले और तीसरे में कितनी मात्राएं? तेरह तेरह मात्राएं। दूसरे और चौथे में कितनी मात्राएं? ग्यारह ग्यारह मात्राएं। ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से सही विकल्प का चयन करें जो दिए गए पद के उचित अलंकार के रूप का सबसे अच्छा विकल्प है। एक रम्य उपवन था, नंदन बंसा सुंदर। इसमें आपको बताना है कि कौन सा अलंकार है। तो बात करें अगर इस वाक्य में तो यहाँ क्या शब्द आया है? सा। अगर कहीं भी सा सी से इस तरीके के शब्द दिखाई दे तो वहाँ कौन सा अलंकार होगा? उपमा अलंकार। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उपमा अलंकार। क्वेश्चन नंबर 29, नीचे दिए गए विकल्पों में से आपको विलोम शब्द बताना है। अपव्यय के लिए सही विलोम शब्द क्या होगा? तो अपव्यय का अर्थ होता है जो अत्यधिक खर्च करता हो, जो अत्यधिक खर्च करता हो उसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? अपव्यय। और मित, इसका विलोम क्या हो जाएगा? मितव्यय। जो बहुत कम खर्च करता हो उसको क्या बोलेंगे? मितव्यय। क्वेश्चन नंबर 30, निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन कीजिए जो द्विज का अर्थ देता है। तो द्विज शब्द के कौन कौन से अर्थ हो जाएंगे? द्विज का अर्थ दांत, बिल्कुल सही है। द्विज के अर्थ की बात करें अगर ब्राह्मण, बिल्कुल सही है। द्विज का अर्थ पक्षी, बिल्कुल सही है। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D. Question number 31, समस्त पृथ्वी से संबंध रखने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द। तो समस्त पृथ्वी से संबंध रखने वाले को क्या बोलेंगे? सार्वभौमिक। Option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 32, निम्नलिखित प्रश्न में से चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो शब्द युग्म या समरूपी भिन्नार्थक शब्द वाला विकल्प है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कृत और कृत। नेक्स्ट क्वेश्चन, चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो शुद्ध रूप का सबसे अच्छा विकल्प है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वह आदमी गरीब था, option number C. Question number चौंतीस, आपको इसमें पुल्लिंग शब्द बताना है कि बिल्ली का पुल्लिंग क्या होगा। तो बिल्ली के लिए पुल्लिंग शब्द क्या हो जाएगा? बिलाव, ऑप्शन नंबर बी। नीचे दिए गए शब्द का सही बहुवचन रूप वाला विकल्प पहचानिए। तो बहु विकल्प आपको बताना है कि किसमें बहुवचन वाला रूप है। तो option number D right answer हो जाएगा, अमीर लोग। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, श्याम ने पुस्तक पढ़ी, इस वाक्य में चारों विकल्पों में से सही कर्ता कारक को पहचानिए। तो कर्ता कारक की विभक्ति चिन्ह क्या हो जाएगी? ने। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Question number सैंतीस, वे भ्रष्टाचार के प्रबल विरोधी थे, वाक्य में सर्वनाम का कौन सा प्रकार है? तो वे भ्रष्टाचार के प्रबल विरोधी थे, इसमें आपको बताना है कि बे में कौन सा सर्वनाम का रूप है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पुरुषवाचक सर्वनाम। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, जिस विकारी शब्द से संज्ञा की व्याप्ति मर्यादित होती है उसे क्या कहते हैं? तो जिस विकारी शब्द से संज्ञा की व्याप्ति मर्यादित होती है उसे क्या बोलेंगे हम? विशेषण। या जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं क्या कहलाते हैं? विशेषण। Option option number B right answer हो जाएगा। निम्नलिखित प्रश्न में से चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो सकर्मक क्रिया वाला विकल्प है। तो सकर्मक क्रिया वाला कौन सा विकल्प हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, लेना। क्वेश्चन नंबर चालीस, राम खाता होगा, वाक्य में काल का सही विकल्प है। तो राम खाता होगा एक संदिग्ध बोध है। तो जिसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, संदिग्ध वर्तमान काल। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, वाच्य के कितने प्रकार हैं? तो वाच्य के कितने प्रकार हो जाएँगे? तीन, कृतवाच्य, कर्मवाच्य और नंबर तीन हो जाएगा भाववाच्य। Option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बयालीस, निम्नलिखित में से चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो अव्यय नहीं है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आज अव्यय है, कल अव्यय है, किसे अव्यय है? तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, Japan. Question number तैंतालीस, निम्नलिखित प्रश्न में से चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो उपसर्ग से नहीं बना है। तो प्रकर्ष में प्र उपसर्ग लगा है, अपशब्द में अप लगा है, अनुजीवी में अनु लगा है। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, लाचार। इसमें आपको बताना है कि उस विकल्प का चयन करें जो प्रत्यय से मिलकर बना हुआ है। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, option number D उपयुक्त सभी शब्द। नेक्स्ट क्वेश्चन, सही संधि विच्छेद आपको बताना है यद्यपि का। तो यद्यपि का सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? यदि धन अपि मिलकर किसका निर्माण करेंगे? यद्यपि का। छियालीस से पचास तक आपको गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़ना है, उसके बाद प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो एक बार आप गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिए। गद्यांश को आप वीडियो को पॉज करके भी पढ़ सकते हैं, एक बार आप ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिएगा, उसके बाद आपको प्रश्नों के उत्तर देने हैं। क्वेश्चन नंबर छियालीस, लक्ष्मण राम के साथ वनवास के लिए क्यों गए? तो भाई के प्रति अत्यधिक प्रेम के कारण। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, लेखक को क्या दुख है? लेखक को दुख है रचनाकारों ने उर्मिला के विषय में कुछ नहीं लिखा। Option number D right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, उसने अपने सांसारिक सुख के सबसे अच्छे अंश से हाथ धो डाला, इस पंक्ति से लेखक का क्या तात्पर्य है? तो इसमें आपको बताना है कि क्या तात्पर्य है। तो option number B right answer हो जाएगा। उर्मिला को नवड़ोत में पति के साथ सुख का त्याग करना पड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनचास, उर्मिला ने क्या बलिदान नहीं दिया? तो उर्मिला ने कौन सा बलिदान नहीं दिया? लक्ष्मण से विवाह किया। Option number A. Question number पचास, लक्ष्मण ने अकृत्रिम भ्रातृ स्नेह के कारण किसका साथ दिया? अपने बड़े भाई का। Option number B. आइए अब हम देखते हैं मैथ्स के क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर इक्यावन, दस तथा पचास के मध्य की एक ऋण संख्या x उसके अंकों में उलटफेर के उपरांत भी प्रभावहीन रहती है, तो उस संख्या का वर्ग क्या होगा? तो आपको देखना है दस से पचास के बीच में कौन सी ऐसी ऋण संख्या है। बात करें ऋण संख्या या ऋण संख्या का ही दूसरा नाम क्या हो जाएगा? अभाज्य संख्या। तो बात करें अगर हम ग्यारह की, तो ग्यारह एक ऐसी संख्या है, इसके अंकों का उलटफेर करेंगे तब भी ग्यारह रहेगी, और ग्यारह का वर्ग करने पर क्या होगा? एक सौ इक्कीस। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question, यदि दो संख्याओं का योग नौ है, यदि दो संख्याओं का योग नौ है, x प्लस वाई बराबर नौ, माना पहली संख्या x दूसरी y, दोनों का योग कितना हो गया? नौ, और उनके व्युत्क्रम का योग एक बटे दो है, तो one upon x plus one upon y बराबर कितना हो जाएगा? वन अपॉन टू। यहाँ से एलसीएम ले लीजिए, तो x प्लस वाई बराबर one upon two, x plus y बराबर one upon two upon x y.
बात करें x प्लस वाई की, इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी? Nine upon x y equal to one upon two, तो एक्स वाई बराबर हो जाएगा एटीन। तो ऐसी दो संख्याएं देखनी है हम आपको विकल्प में जिनका योग तो नौ हो और उनकी गुणा करने पर क्या मिले अट्ठारह। तो बात करें तीन और छः की, तो तीन और छः को जब जोड़ेंगे तो क्या मिलेगा नौ, और तीन और छः की गुणा करेंगे तो क्या मिलेगा हमें अट्ठारह। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question, वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर जिससे कोई धन तीन वर्ष में स्वयं का एक सौ पच्चीस बटे चौंसठ गुना हो जाता है। तो आइए इसे देख लेते हैं। बात करें अगर हम ए की, तो ए की वैल्यू कितनी दी है इसने एक सौ पच्चीस बटे चौंसठ पी। मूलधन का कितना हो जाता है एक सौ पच्चीस बटे चौंसठ। आइए फॉर्मूला लगाते हैं। एक सौ पच्चीस बटे चौंसठ पी बराबर P into one plus R upon hundred power N. N की वैल्यू कितनी हो जाएगी तीन, पी से पी कैंसिल, अगर इधर घन है इधर आके क्या हो जाएगा घनमूल, तो यहाँ हो जाएगा one upon R upon hundred equal to कितना हो जाएगा फाइव अपॉन फोर। तो R upon hundred equal to हो जाएगा five upon four minus one बराबर हो जाएगा one upon four. R upon hundred equal to हो जाएगा one upon four, R equal to hundred upon four. तो यहाँ से क्या आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question, question number question number चौवन, एक ट्रेन पचास किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जा रही है, तो ट्रेन की चाल कितनी दी है इसने पचास किलोमीटर प्रति घंटा। बात करें अगर हम इसे मीटर प्रति सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए तो हमें किससे गुणा करनी पड़ेगी पाँच बटे अट्ठारह से। तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी दो सौ पचास बटे अट्ठारह मीटर प्रति सेकंड। यदि उसकी लंबाई सौ मीटर है तो वह 150 मीटर लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म को कितनी देर में पार करेगी। तो आपको सूत्र लगाना है चाल बराबर दूरी बटे समय। आपको ज्ञात करना है समय, तो क्या हो जाएगा समय बराबर दूरी बटे चाल। दूरी कितनी दी है सौ मीटर तो लंबाई है किसकी ट्रेन की, और डेढ़ सौ मीटर किसकी लंबाई हो जाएगी सौ मीटर तो लंबाई हो जाएगी ट्रेन की और 150 मीटर हो जाएगी रेलवे प्लेटफॉर्म की। तो यह हो जाएगी दूरी, दूरी बटे चाल। चाल की बात करें तो चाल कितनी है दो सौ पचास बटे अट्ठारह, तो सौ में डेढ़ सौ ऐड करेंगे कितना हो जाएगा दो सौ पचास बटे दो सौ पचास, अट्ठारह चला जाएगा ऊपर, तो दो सौ पचास से दो सौ पचास कैंसिल। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अट्ठारह सेकंड में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एक रेलवे स्टेशन पर एक डाउन ट्रेन प्रति दो मिनट पर तथा एक अप ट्रेन प्रत्येक तीन मिनट पर गुजरती है, तो तीस मिनट में कितनी ट्रेन गुजरेंगी? तो बात करें अगर हम डाउन ट्रेन की, डाउन ट्रेन कितनी जा रही है? दो मिनट पर एक, तो तीस मिनट में कितनी चली जाएंगी? इसे इससे डिवाइड कर दो पंद्रह, और एक अप ट्रेन प्रत्येक तीन मिनट पर गुजरती है तो ये कितनी चली जाएंगी? दस। टोटल कितनी होगी? पच्चीस। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question, किसी संख्या के तीन बटे आठवें भाग, किसी संख्या, माना संख्या क्या है? एक्स, तो एक्स का तीन बटे आठ भाग तथा दो बटे सातवें भाग का अंतर माइनस दो बटे सात एक्स बराबर कितना दिया है? पच्चीस। आइए इसे सोल्व कर लेते हैं। आठ और सात का लेसे क्या हो जाएगा? छप्पन, आठ सत्ते छप्पन तो सात दिया इक्कीस एक्स माइनस सात अट्ठे छप्पन तो आठ दूनी सोलह एक्स बराबर हो जाएगा पच्चीस। यहाँ से एक्स कॉमन ले लिया, इक्कीस में से सोलह घटाएंगे तो कितना हो जाएगा? पाँच बटे छप्पन बराबर हो जाएगा पच्चीस। पाँच से पच्चीस जाएगा पाँच बार, तो छप्पन और पाँच की गुणा करने पर क्या आ जाएगा? पाँच छंग तीस का जीरो, पाँच पंजे पच्चीस और तीन अट्ठाईस, दो सौ अस्सी। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्तावन आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। राम और रहीम की मासिक आय का अनुपात सात अनुपात चार है, उनके व्यय का अनुपात पाँच अनुपात दो है। यदि उनमें से प्रत्येक नौ सौ रुपये की प्रति माह की बचत करता है तो निम्नांकित में से कौन राम की आय निर्दिष्ट करता है? तो इसमें आपको राम की आय बताना है। बस इतना याद रखना है, आय में से व्यय अगर माइनस कर दें तो क्या मिलेगा आपको? बचत। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, पांच व्यक्तियों के परिवार में प्रति व्यक्ति औसत आय एक हजार रुपये प्रति माह है। कितने व्यक्तियों का परिवार है? पांच का। प्रति माह कितनी है? एक हजार। तो टोटल कितनी हो गई? पाँच हजार। इसी परिवार में एक व्यक्ति की अगर वार्षिक आय बारह हजार रुपये बढ़ जाती है तो इस परिवार में प्रति व्यक्ति आय अब कितनी होगी? कितनी बढ़ जाती है? बारह हजार रुपये वार्षिक। अगर बारह हजार रुपये वार्षिक बढ़ी होगी तो महीने में कितनी बढ़ेगी? एक हजार रुपये। तो अब टोटल कितनी हो जाएगी? अब हो जाएगी छः हजार रुपये। करने वाले अब भी कितने हैं? पाँच। तो पाँच से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा? बारह पंजे साठ, बारह सौ। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question, दस सेंटीमीटर लंबाई के एक घन से दो सेंटीमीटर लंबाई वाले कितने घन बनाए जा सकते हैं? तो इसमें आपको बताना है कि कितने घन बनाए जा सकते हैं। तो दस गुणा दस गुणा दस, इसको डिवाइड किससे करेंगे? घन का आयतन कितना? भुजा की घात तीन।
दो से पाँच बार, दो से पाँच बार, दो से पाँच बार, तो कितना हो जाएगा? एक सौ पच्चीस। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी संख्या और उसके वर्ग का योग 240 है। माना कोई संख्या x और उसके वर्ग का योग कितना है 240, तो वह संख्या क्या होगी? यहाँ से x हम कॉमन ले लेते हैं तो क्या बचेगा? वन प्लस एक्स बराबर दो सौ चालीस। अब आपको ऑप्शन के थ्रू देखना है कि कौन सी संख्या सटीक बैठती है। तो बात करें अगर हम पंद्रह की, तो पंद्रह गुणा सोलह, पंद्रह और सोलह मिलकर क्या आ जाएगा? सोलह पंजे अस्सी, तो इसे आ जाएगा दो सौ चालीस। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा x की वैल्यू क्या हो जाएगी? पंद्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रथम बीस प्रथम पचास प्राकृत संख्याओं का औसत है। तो प्रथम पचास प्राकृत संख्याओं का औसत क्या हो जाएगा? प्राकृत संख्याओं की बात करें तो पहली संख्या एक और पचासवीं संख्या क्या हो जाएगी? पचासवीं संख्या क्या हो जाएगी? प्रथम पचास। औसत के लिए क्या करना है आपको? दो से डिवाइड, तो इक्यावन बटे दो। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पच्चीस दशमलव पाँच, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बासठ, दो संख्याएं पंद्रह अनुपात ग्यारह के अनुपात में है, यदि उनमें से एक संख्या एक सौ तैंतालीस है और उनका में से तेरह है तो दूसरी संख्या क्या होगी? दो संख्याएं पंद्रह अनुपात ग्यारह के अनुपात में है, माना पहली संख्या पंद्रह एक्स तो दूसरी क्या हो जाएगी? ग्यारह एक्स, में से क्या हो जाएगा इनका एक्स, और एक्स की वैल्यू दी है तेरह। अगर पंद्रह की गुणा आप तेरह से करें, एक बार आपको करनी है ग्यारह की गुणा तेरह से, तो ग्यारह की गुणा तेरह से करेंगे तो क्या मिलेगा? एक सौ तैंतालीस। तो पंद्रह की गुणा आप तेरह से कीजिए, पंद्रह गुणा तेरह क्या हो जाएगा? तेरह पंजे पैंसठ का पाँच और हासिल लगे छः, तेरह ही करना तेरह और छः उन्नीस। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question, एक द्विघात समीकरण two x square plus three x plus k बराबर जीरो के मूल बराबर हो तो के का मान क्या होगा? यदि किसी समीकरण के मूल बराबर हैं तो b square minus four a c बराबर क्या हो जाएगा? जीरो के। बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी? तीन, तीन का वर्ग करेंगे तो नौ माइनस फोर, ए की वैल्यू हो जाएगी दो और सी की वैल्यू हो जाएगी के बराबर जीरो। तो नौ बराबर हो जाएगा चार दूनी आठ के के, तो के बराबर नौ बटे आठ। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. Question number चौंसठ, दो संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात पाँच है, यदि उनका लघुत्तम समापवर्तक एलसीएम तीन सौ है तो छोटी संख्या बताइए। अगर बात करें हम लेसे की, पहली संख्या मानी हमने तीन एक्स, दूसरी हो जाएगी पाँच एक्स, तो तीन और तीन एक्स और पाँच एक्स का लेसे क्या हो जाएगा? पंद्रह एक्स। पंद्रह एक्स की वैल्यू कितने के बराबर दी है? तीन सौ के। तो पंद्रह दूनी तीस, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? बीस। तो पहली संख्या हो जाएगी बीस या साठ, दूसरी हो जाएगी बीस पंजे सौ। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, छोटी संख्या क्या हो जाएगी? साठ। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंसठ, पैंसठ को देख लेते हैं। दो सौ पच्चीस का अंडर रूट निकालेंगे तो पंद्रह, इसे इसमें ऐड करेंगे तो यह किसका हो जाएगा? तेरह का।
तेरह के बाद इसमें छः सौ बारह में तेरह जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा पंद्रह हज़ार छः सौ पच्चीस, और पंद्रह हज़ार छः सौ पच्चीस का वर्गमूल निकालेंगे तो क्या प्राप्त होगा? एक सौ पच्चीस। क्वेश्चन नंबर अड़सठ, एक पंखे को बारह सौ रुपये में बेचकर संजय को दो सौ रुपये की हानि होती है, तो वह कितने में बेचे कि उसे दस प्रतिशत का लाभ हो? बारह सौ रुपये में बेची तो कितने की हानि? दो सौ की। तो टोटल कितना हुआ? चौदह सौ रुपये में उसे बेचनी चाहिए। और दस प्रतिशत लाभ के लिए कितने पर बेचें? तो इसके गुणा कर दीजिए आप एक सौ दस बटे सौ से, तो जीरो से जीरो कैंसिल, जीरो से जीरो, तो एक सौ चालीस की गुणा ग्यारह से करने पर क्या मिलेगा? जीरो चार पाँच एक, पंद्रह सौ चालीस। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पंद्रह सौ चालीस रुपये में बेचने पर उसे कितने का लाभ होगा? दस प्रतिशत का लाभ। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर, तीन घंटियां क्रम से नौ बारह पंद्रह मिनट के अंतराल पर बजती हैं, तो यह किसका प्रश्न हो जाएगा? लैसे का। यदि सभी तीनों प्रातः आठ बजे बजना प्रारंभ करती हैं तो कितने बजे वे तीनों फिर एक साथ बजेंगी? जब भी एक समान या एक साथ की बात हो तो आपको क्या ज्ञात करना है? एलसीएम। नौ बारह पंद्रह का एलसीएम क्या हो जाएगा? तीन तिया नौ, तीन चौक बारह, तीन पंजे पंद्रह, तीन चौक बारह पंजे साठ, साठ तिया एक सौ अस्सी। तो इनका लैसे क्या हो जाएगा? एक सौ अस्सी। एक सौ अस्सी मिनट को घंटे में बनाने के लिए किससे डिवाइड करना पड़ेगा? साठ से। तो यह कितना हो जाएगा? छः तिया अट्ठारह, तीन घंटे। अगर वे आठ बजे बजी थी तो उसके तीन घंटे बाद कब बजेंगी? ग्यारह बजे। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, eleven A M. Next question, question number सत्तर, पैंतीस सेंटीमीटर गुणा बाईस सेंटीमीटर आकार की एक तस्वीर को पैंतालीस सेंटीमीटर गुणा तीस सेंटीमीटर बाहरी आयाम के एक फ्रेम में लगाया जाता है, तो उस तस्वीर के चारों तरफ बॉर्डर का क्षेत्रफल कितना होगा? तो बॉर्डर का क्षेत्रफल कैसे निकलेगा? बड़े वाले क्षेत्रफल में से छोटा वाला क्षेत्रफल माइनस कर दीजिए, तो पाँच या पंद्रह का पाँच, पाँच चौक बीस और एक इक्कीस, तीन पंजे पंद्रह का पाँच हासिल लगाइए, तीन चौक बारह और एक तेरह, तेरह सौ पचास हो जाएगा, माइनस पैंतीस और बाईस की गुणा कर लीजिए आप, दो पंजे दस का जीरो हासिल लगाइए, दो तिया छः और एक सात सत्तर, तो यह आ जाएगा सात सौ सत्तर। तो तेरह सौ पचास में से सात सौ सत्तर माइनस करना है आपको, जीरो पंद्रह में से सात गया आठ, बारह में से सात गया पाँच। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पाँच सौ अस्सी वर्ग सेंटीमीटर। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, एक चक्रीय चतुर्भुज ए बी सी डी में कोण ए बराबर अस्सी अंश, तो कोण सी का मान क्या होगा? चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग कितना होता है? एक सौ अस्सी अंश। अगर एक कोण अस्सी का है तो दूसरा कोण कितने का हो जाएगा? एक सौ अस्सी माइनस अस्सी, तो यह कितने का हो जाएगा? सौ अंश का। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बहत्तर, बारह सेंटीमीटर भुजा वाले एक वर्गाकार क्षेत्र के एक कोने में एक बकरी सात मीटर लंबे रस्सी से बंधी हुई है, तो वह कुल कितने क्षेत्रफल में घास चर सकेगी? खेत किस तरह का है? वर्गाकार।
खेत किस तरह का हो जाएगा, एक बार खेत बना लेते हैं। ये हो जाएगा वर्गाकार। बात करें अगर हम इसकी भुजा कितनी दी है, बारह मीटर। अगर बकरी किसी कोने पर बंधी है, मान लीजिए एक कोने पर, और यह सात मीटर के एरिए तक ही घूम पाती है, तो आपको इस त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल निकालना है। क्षेत्रफल हो जाएगा pi r square theta upon three sixty. Pi की वैल्यू बाईस बटे सात, आर की वैल्यू दी है सात गुणा सात गुणा थीटा। वृत्त का प्रत्येक कोण, वर्ग का प्रत्येक कोण कितना, नब्बे अंश का, तो यह भी कितना हो जाएगा नब्बे अंश। नब्बे से तीन सौ साठ गया चार बार, सात से सात कैंसिल, ये गया दो बार, ग्यारह बार, तो ग्यारह सत्ते सतहत्तर बटे दो, तो ये आ जाएगा अड़तीस दशमलव पाँच वर्ग metre. Next question, question question number तिहत्तर, एक पंचभुज का एक कोण एक सौ चालीस है और शेष कोण एक, दो, तीन और चार के अनुपात में है, तो सबसे बड़ा कोण क्या होगा? बात करें पंचभुज के सभी कोणों का योग कितना होता है, तो आप ज्ञात कर सकते हैं टू एन माइनस चार समकोण से। एन की जगह पुट करना है पाँच, गुणा कितने से करनी है नब्बे से, पाँच दूनी दस, दस में चार गया छः, तो छः गुणा नब्बे कितना हो जाएगा पाँच सौ चालीस। तो पंचभुज के सभी कोणों का योग तो हो जाएगा पाँच सौ चालीस। अगर इसने कोण दिए हैं किस अनुपात में, पहला एक्स, दूसरा दो एक्स, तीसरा तीन एक्स, चौथा चार एक्स और पांचवें कोण की वैल्यू दी है एक सौ चालीस। इस सबको हमें किसके बराबर रखना है पाँच सौ चालीस के। दो एक्स और एक एक्स तीन एक्स, तीन तीन छः चार दस एक्स, तो दस एक्स प्लस एक सौ चालीस बराबर हो जाएगा पाँच सौ चालीस के। तो दस एक्स बराबर हो जाएगा पाँच सौ चालीस माइनस एक सौ चालीस, तो यह किसके बराबर हो जाएगा चार सौ के। तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी चालीस। इसने पूछा है सबसे बड़ा कोण, तो सबसे बड़े कोण के लिए x की गुणा किससे चार से, तो चार चौक सोलह, x की वैल्यू की सबसे बड़े कोण की वैल्यू कितनी आ गई एक सौ साठ। Option number D right answer. Question number चौहत्तर, यदि साइन थीटा बराबर माइनस ए अपॉन बी, तो आपको बताना है कॉस थीटा की वैल्यू। एक बार त्रिभुज बना लेते हैं। अगर साइन थीटा की वैल्यू दी है, साइन थीटा की वैल्यू कितनी दी है minus A upon B, sine theta के लिए क्या हो जाएगा लंब बटे कर्ण, तो लंब की वैल्यू तो दी है इसने कितनी माइनस ए, कर्ण की वैल्यू कितनी दी है बी, तो आधार कितना हो जाएगा आपका, आधार निकालना है आपको, आप मान लीजिए इसे एक्स, तो समकोण त्रिभुज में क्या होगा कर्ण का वर्ग बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर माइनस ए का स्क्वायर प्लस एक्स का स्क्वायर, तो बी स्क्वायर बराबर A square plus X square, तो B square minus A square बराबर एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू किसकी, एक्स की वैल्यू किसके बराबर आ जाएगी under root B square minus A square की।
तो x की वैल्यू किसके बराबर आ गई? Under root B square minus A square. आपको बताना है कोस थीटा की वैल्यू। कोस थीटा क्या होता है? आधार बटे कर्ण। आधार की वैल्यू है under root B square minus A square और कर्ण की वैल्यू है बी। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा under root B square minus A square upon B. Next question, एक टेलीविजन की कीमत में 25% की बढ़ोतरी हो जाती है तो नए मूल्य को कितना प्रतिशत कम करना पड़े ताकि उसकी कीमत मूल कीमत पर आ जाए? तो कितने की बढ़ोतरी हुई है? 25 की। तो 25 से सीधा हम कहाँ पहुँचेंगे? 125 पर, गुणा सौ, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस और 5 से गया 20 पर। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question, आइए अब हम डिस्कस करते हैं इंग्लिश का portion. Choose the best word to complete the sentence. He was tired and ill and fill in the blanks on the stairs and fell all the way down. तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, stumbled. Next question, which of the following sentence is exclamatory. तो यहाँ पर आपको साइन देखकर ही पता चल रहा है how beautiful she is, option D is the right answer. Question number 78, he is related to me. तो इसके लिए राइट क्या हो जाएगी? Right preposition option number C, to. Question number 79, choose the following sentence into active voice. Good news was being expected by us. तो we were expecting good news, option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 80, choose the plural from of the given word. तो आपको गिवन वर्ड का प्लूरल बताना है ब्रीफ का, तो option number A right answer, briefs. Next question, question number 81, which of the following is a misspelled word. तो इसमें आपको बताना है कि किसकी स्पेलिंग गलत है। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, violence. Violence की सही स्पेलिंग क्या हो जाएगी? B I O L E N C E. Next question, question number 82, which of the following sentences has a request. तो किसमें रिक्वेस्ट है ये आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा could I borrow some money from you please. Next question, which of the following word is a proper noun. तो इनमें से प्रॉपर नाउन कौन सा हो जाएगा? Ramayan. Next question, fill in the blanks with the correct phrasal verb. It is not easy to bring up children nowadays. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. Find out the incorrect sentence. इसमें आपको बताना है कि कौन सा इनकरेक्ट है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, you, he and I am good friends. Six, what is the subject in the following sentence? Asha can solve the problem without any difficulty. तो गाइस इसमें आपको बताना है कि सब्जेक्ट क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Asha. Next question, question number 87, fill in the blank with the correct preposition. He killed two birds with one stone. तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D.
Question number 88, pick out the correct synonyms of the word cantankerous. तो इसका हो जाएगा क्वेरलसम, ऑप्शन नंबर बी इसका सिनोनिम हो जाएगा। Question number 89, select the sentence in which the article has been wrongly used. तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, he is N M A. A की जगह किसका यूज होना चाहिए? एन का use. Next question, question number 90, which of the following sentence is imperative. तो इसमें आपको बताना है कि कौन सा सेंटेंस इंपरेटिव है। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा let him go home, option number C right answer हो जाएगा। Question number 91, indicate the tense of the following sentence, I have sent a letter to him. ये आपको बताना है कि किस टेंस का वाक्य है, तो यह हो जाएगा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का। Next question, give one word substitution for the following. The scientific study of insects क्या कहलाता है? Entomology, option number B right answer. Question number 93, pick out the correct question tag for the following for the following. Pupil should not drink and drive, should they. तो इसमें कौन सा हो जाएगा? Option number A should they, ये क्वेश्चन टैग से रिलेटेड क्वेश्चन है। Question number 94, which suffix can be used with the following word spoon mouth. तो इसमें आपको बताना है कि कौन सा सफिक्स का यूज होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D full. Write the one word for the following group of words which can not be read. तो उसे क्या बोलेंगे? Eligible, option number B right answer हो जाएगा। 96, fill in the blanks with the past perfect tense. The train fill, fill in the blanks उसके बाद, उसके बाद the platform before I reach the station. The train had left the platform before I reach the station. Option number D is the right answer. Question number 97, choose the correct prefix for the following word. तो लॉयल के लिए आपको बताना है कि प्रीफिक्स क्या हो जाएगा, तो इसके लिए हो जाएगा disloyal, option number A right answer. Question number 98, choose the word similar in the meaning confess. Confess के लिए क्या हो जाएगा? तो किसी ने कन्फेस किया या एडमिट किया, बात एक होगी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D. Question number 99, choose the correct spelling. इसमें आपको बताना है कि करेक्ट स्पेलिंग क्या हो जाएगी। तो पजेस की स्पेलिंग क्या हो जाएगी correct? P O double S E double S, दोनों बार कैसा S double. Option number B is the right answer. Question number 100, causes of spelling error are A silent letters, B poor B poor pronunciation, option number C one letter different sounds, option number D all of the above. तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D all of the above. तो गाइस कैसी लगी हमारी वीडियो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you friends.